नमस्कार, News State पर पहाड़ समाचार लेकर मैं आपके साथ आशीष पांडे। देहरादून से इस वक्त की बड़ी खबर का रुख करेंगे, जहां अधिकारियों के प्रमोशन से पहले चिट्ठी विवाद देखने को मिला है। PCS से IAS पदोन्नति प्रक्रिया में गड़बड़ी का आरोप है। भ्रष्टाचार की शिकायत से अधिकारियों में हड़कंप मचा। अधिकारियों ने एफआईआर दर्ज कराई है। यूपीएससी को 12 अफसरों के नाम की चिट्ठी भेजी गई है। तो प्रदेश में PCS अफसरों के प्रमोशन से पहले चिट्ठी विवाद से प्रशासन में हड़कंप मचा हुआ है और चिट्ठी सामने आने के बाद आला अधिकारी इससे पीछा छुड़ाने की कोशिशों में लगे। तो चमोली से लेकर देहरादून तक के कई PCS अफसरों ने इस मामले में पुलिस को तहरीर देकर चिट्ठी से पीछा छुड़ाने की कोशिश की है। दरअसल संघ लोक सेवा आयोग को 12 PCS अफसरों के नाम वाली एक चिट्ठी भेजी गई थी, जिसमें 9 PCS अफसरों के हस्ताक्षर हैं। और यही नहीं, इस चिट्ठी को डीओपीटी यानी केंद्रीय कार्मिक विभाग को भी भेजे जाने की खबर है। इस चिट्ठी के मिलने के बाद संघ लोक सेवा आयोग की तरफ से मुख्य सचिव को एक पत्र भेजा गया। साथ ही इसकी कॉपी कार्मिक सचिव शैलेश बगोली को भी भेजी गई है, जिसमें कहा गया कि उत्तराखंड में PCS अफसरों के प्रमोशन को लेकर उनके पास शिकायत भेजी गई है, जिसको लेकर जल्द ही कार्रवाई की जाए। तो प्रमोशन से पहले यह चिट्ठी विवाद जो है निकलकर सामने आया है और इसके बाद अधिकारियों में हड़कंप मचा है। PCS अधिकारियों में हड़कंप मचा। चिट्ठी में भ्रष्टाचार की शिकायत है। PCS से लेकर IAS पदोन्नति प्रक्रिया में गड़बड़ी का आरोप लगा है। अधिकारियों ने एफआईआर दर्ज कराई है। यूपीएससी को लगभग बताया जा रहा है कि 12 अफसरों के नाम की चिट्ठी जो है वो भेजी गई है। चिट्ठी में 9 PCS अधिकारियों के हस्ताक्षर हैं। केंद्रीय कार्मिक विभाग को चिट्ठी भेजे जाने की खबर है। वहीं यूपीएससी की तरफ से मुख्य सचिव को पत्र भी भेजा गया है। कार्मिक सचिव शैलेश बगोली को भी एक कॉपी जो है वो भेजी गई है। PCS अफसरों ने प्रमोशन को लेकर शिकायत चिट्ठी के जरिए जल्द कार्रवाई की मांग भी की है। तो भ्रष्ट अफसरों पर कार्रवाई होगी, ये बड़ा सवाल है। PCS अफसरों के प्रमोशन को लेकर ये पूरा मामला जो है सामने आया, जिसमें चिट्ठी लिखी गई है, शिकायत की गई है और इसको लेकर अधिकारियों ने एफआईआर दर्ज कराई है। चिट्ठी में भ्रष्टाचार की शिकायत की गई है। 12 अफसरों के नाम की ये चिट्ठी जो है यूपीएससी को भेजी गई है, जिसमें 9 PCS अधिकारियों के हस्ताक्षर हुए हैं। केंद्रीय कार्मिक विभाग को भी चिट्ठी भेजे जाने की खबर है। यूपीएससी की तरफ से मुख्य सचिव को भी पत्र जो एक भेजा गया है। कार्मिक सचिव साथ ही साथ PCS अधिकारियों में इस पूरी चिट्ठी को लेकर हड़कंप मचा है। Promotion से पहले यह चिट्ठी विवाद देखने को मिल रहा है। भ्रष्टाचार की शिकायत इस चिट्ठी में की गई है, जिसमें PCS से लेकर IAS पदोन्नति प्रक्रिया में गड़बड़ जाला जो है वो देखने को मिला। अधिकारियों ने इसको लेकर एफआईआर दर्ज कराई है। 12 अफसरों के नाम की चिट्ठी जो है यूपीएससी को भेजी गई है। इस खबर पर किशोर रावत ज्यादा जानकारी के साथ फोन लाइन पर कनेक्ट है। किशोर, ये पूरा मामला जरा समझाइए कि क्या ये पूरा मामला है।
देखिए, एक जो लेटर है वो वायरल हो रहा है और उसमें PCS अधिकारियों के साइन है। दरअसल इस लेटर में Promotion अभी हालांकि समय होना है Promotion के, लेकिन 12 अफसरों के एक चिट्ठी भेजी गई जिसमें 9 PCS अधिकारियों के साइन है। अब इस चिट्ठी के बाद जो संघ लोक सेवा आयोग है उसने उत्तराखंड के चीफ सेक्रेटरी को एक लेटर लिखा है और उसमें इस बारे में बात करी है। अब ये अधिकारियों का कहना है कि इनके द्वारा ये चिट्ठी नहीं लिखी गई है, ना ही इनके साइन है, और इस मामले में इन्होंने मुकदमा भी दर्ज करवाने की बात कही है कि इसमें क्योंकि ये बेहद ही गंभीर मामला है कि डायरेक्ट संघ लोक सेवा आयोग को कैसे एक PCS अधिकारी इस तरीके से पत्र लिख सकते हैं, जबकि नियमावली के मुताबिक चीफ सेक्रेटरी लेवल तक ही इनके पत्र जा सकते हैं या कोई ये चिट्ठी लिख सकते हैं, लेकिन डायरेक्ट अगर किसी पीसीए Promotion के लिए या किसी की Promotion रुकाने के लिए अगर इस तरीके से लेटर जाता है तो बेहद गंभीर मामला है। इसमें जो मामला काफी इसमें बड़ा हो चुका है। अब ऐसे में ये मुकदमा इसमें दर्ज किया गया और सबसे बड़ी बात है कि जो शिकायती जो जांच लेटर है, लेटर में जो साइन हुए हैं उसकी अब अगर एफएसएल जांच हो या दूसरी जांच हो उसके बाद ही पता लग पाएगा कि ये साइन असली है या नकली है।
हाँ।